Hello friends, good morning. Seventh December 2020 stock market की बड़ी खबरें, क्या कुछ चल रहा है ग्लोबल मार्केट्स में, यूएस मार्केट में, एशियन मार्केट में, साथ के साथ सिंगापुर Nifty कैसा रिएक्शन दे रही है और कुछ स्टॉक जो खबरों में रहने वाले हैं, सबकी बात करते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। तो यूएस मार्केट Dow Jones कल की डेट यानी कि कल, यानी कि फ्राइडे मैं कहूँगा यहाँ पे, क्योंकि लास्ट क्लोजिंग डेट कल जो है फ्राइडे ही था, 248 पॉइंट का जंप, Nasdaq 87 पॉइंट का जंप। आप देखिए पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिल रही है, लेकिन उसके अलावा जरा देखिए इसका असर एशियन मार्केट पे कैसा रहा। भाई Nifty का क्या रिएक्शन है, सिंगापुर Nifty डाउन आपको देखने को मिल रही है, ten thirteen thousand two sixty one, sixty six point down है। जापान की निकी डाउन है, स्ट्रेट टाइम्स फ्लैट ऑलमोस्ट मैं कहूँगा इसको, और हैंगसेंग में बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है 54 पॉइंट की। तो एशियन मार्केट का मान के चलिए मेजर मार्केट्स फ्लैट के साथ थोड़ा डाउन साइड ही देखने को मिल रहे हैं, फ्लैट इस कह सकते हो आप इसको, लेकिन मेजरली डाउन साइड ही आपको देखने को मिल रहे हैं। लेकिन सिंगापुर Nifty आज की डेट में आप ये देखिए पूरी की पूरी मार्केट में रेडनेस आपको देखने को मिल रही होगी, जब से खुली है तब से गिरे जा रही है, गिरे जा रही है। 13,350 के लेवल से गिर के 13,267 के लेवल पे आ चुकी है। मतलब आप देखिए किस तरीके का पेन आज की डेट में आपको सिंगापुर Nifty में दिख रहा है। अब तक पिछले कुछ ही घंटों के अंदर ये 100 पॉइंट के आसपास नीचे गिर चुकी है। देखिए बिल्कुल बिग बिग रेड कैंडल, वो भी 5 मिनट के चार्ट में आपको देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से क्या आज की डेट में Nifty के प्राइसेस में भी ऐसा ही फॉल देखने को मिलेगा? तो समझते हैं Nifty को, Bank Nifty को, उनको भी समझने की कोशिश करते हैं। तो कुछ अगर मैं फ्राइडे के मूवमेंट की बात करूं तो मार्केट में जैसे Nifty Bank 2% की तेजी देखने को मिली थी और मार्केट जिसकी वजह से थोड़ा सा पॉजिटिव भी आपको देखने को मिला था। फ्राइडे को अगर आईआरसीटीसी अचानक से निकल के आया और इसने धमाका मचा दिया, 14% का जंप। स्पाइस जेट, अदानी पावर तो पिछले कई दिनों से धमाके दिखा ही रहा है। और टाटा केमिकल्स का शेयर आप देखिए, असाही इंडिया ग्लास को आप देखिए, दिलीप बिल्डकॉन को देखिए, राइट्स को देखिए, राउट मोबाइल, ये कुछ शेयर्स थे जिन्होंने मार्केट में फ्राइडे को धमाल मचाया था। अब मैं आपको कुछ टॉप स्टॉक्स की तरफ लेके चलता हूं जो आज न्यूज में रहने वाले हैं, जैसे ओएनजीसी। ओएनजीसी विदेश में यहाँ पे कोलंबिया के अंदर ऑयल स्ट्राइक है, उसकी वजह से असर पड़ सकता है। आईसीआईसीआई बैंक को फिच की रेटिंग मिली है बीबी पॉजिटिव नेगेटिव आउटलुक के साथ। एक्सिस बैंक को फिच की रेटिंग मिली है बीबी पॉजिटिव नेगेटिव आउटलुक के साथ। एडीएफ फूड की अगर मैं बात करूं तो 4 लाख शेयर यहाँ पे इन्फिनिटी होल्डिंग ने एक्वायर किए हैं। देखिए साथ के साथ सेंचुरी एक्सट्रूजन की बात करें तो यहाँ पे शाह नीरज रजनीकांत जी ने चार लाख शेयर्स यहाँ पे खरीदे हैं। और उसके अलावा टाटा केमिकल्स, देखिए प्रमोटर लगातार शेयर खरीदे जा रहे हैं और प्रमोटर ने 471 के रेट पे फिर से 25 लाख शेयर यहाँ पे खरीदे। आज से नहीं, जब ये 300 के लेवल के प्राइस के आसपास था तब तक तब से प्रमोटर लगातार टाटा केमिकल्स में माल खरीदे जा रहे हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज एनसीएलटी ने अप्रूव किया है रिजोल्यूशन प्लान, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जैसे कि Reliance projects, property management subsidiary Reliance Industries, ये इससे रिलेटेड उन्होंने यहाँ पे बैंकरप्सी कोड के थ्रू जो यहाँ पे चल रहा था, तो एनसीएलटी ने रिजोल्यूशन प्लान अप्रूव किया है। और एरे ड्रग फार्मा की बात करें तो यहाँ पे इनको, इनके जो सीएफओ है उनका रेजिग्नेशन लेटर यहाँ पे आया है। और टाटा पावर की अगर बात करें तो कंपनी को यहाँ पे लेटर ऑफ इंटेंट मिला है ओडिशा इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरफ से। और पिछले कई टाइम से आप देख रहे हो कि टाटा पावर में भी आप ज़बरदस्त तेज़ी आपको देखने को मिली है। और सन फार्मा में एक और बड़ी खबर है यहाँ पे, यहाँ पे गिरवी रखे हुए शेयर प्रमोटर ने छुड़ा लिए हैं, वो भी 67 लाख इक्विटी शेयर्स हैं जो गिरवी रखे हुए थे प्रमोटर्स ने, वो छुड़वा लिए गए हैं, जो कि एक अच्छी पॉजिटिव बात मुझे लगती है। चलते हैं Nifty Bank Nifty के ऊपर क्या कुछ चल रहा है उनको भी समझने की कोशिश करते हैं। Nifty Bank Nifty काफ़ी इंपॉर्टेंट, Nifty से स्टार्ट करेंगे। Nifty में ऑलरेडी आपने देखा 100 पॉइंट्स तक की गिरावट आप देख पा रहे हो यहाँ पे सिंगापुर Nifty में। तो क्या ये तेजी आप देखिए, बहुत ही मतलब तीन महीने के करेक्शन के बाद बड़ी लंबी जंप इसने दिखाई। ऑल्दो बिल्कुल मैं कहूँगा हाई मोमेंटम वाले एरिया में Nifty पहुंच चुका है, यानी कि 60 पार मेरे हिसाब से हाई मोमेंटम एरिया होता है, तो वहाँ पे Nifty पहुंच चुका है। तो छोटे टाइम फ्रेम पर देखते हैं वीकली पे क्या सिचुएशन अभी बनती हुई दिख रही है। तो वीकली की सिचुएशन जैसा कि हम बार बार कहते हैं भाई बुलिश क्रॉस आपका चाहे Nifty हो चाहे कोई भी स्टॉक हो बन जाए तो पॉजिटिविटी, तो बुलिश क्रॉस बनने के बाद हमें दो करेक्शंस मिली और रैली आपके सामने है। Last to last week indecision की कैंडल जरूर देखने को मिली थी, लेकिन इसका लो ब्रीच ही नहीं हो गया, तो इसका कोई इंपॉर्टेंस रह ही नहीं गया जब तक इसका लो ब्रीच नहीं होता है। लो ब्रीच करना इंपॉर्टेंट इसीलिए होता है ताकि आपका इस तरीके से जॉइंट फॉर्मेशन हो जाए। ये क्या है, बीरिश जॉइंट। और जैसे हम कहते हैं अगर आपके इनडिसीजन की कैंडल बॉटम पे इस तरीके से आपको यहाँ पे मिले तो इसका हाई ब्रीच करना जरूरी होता है ताकि आपका ये बुलिश साइड में पॉजिटिविटी आपको दिखाए। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट, तो आप देखिए करेक्शन, दो दो करेक्शन और ये भी एक करेक्शन ही आप देखिए और रैली आपको देखने को मिली। बट धीरे धीरे ये काफ़ी दूर अपने मूविंग एवरेजेस से निकलता हुआ जा रहा है, जो कि एक रिस्की एरिया हो जाता है। और उसके बाद आपको हो यार ये तो फिर इसका मतलब अगर आप बुलिश टेरिटरी में यहाँ पे जा रहे हो, बुलिश साइड में ट्रेड लेने की कोशिश कर रहे हो, तो फिर आप काफ़ी रिस्की एरिया के अंदर जा रहे हो। आप देख सकते हो Nifty का ये वीकली चार्ट है, पुराने डेटा को उठा के देख सकते हो कि जब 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 दूरी बनती गई है ट्वेंटी ई एम ए की लाइन से, तब तक करेक्शन आपके पास आई है। और ऐसा कभी बहुत कम हुआ है कि इतना दूर ये प्राइस जो है ट्वेंटी ई एम ए से जाए। तो अभी करेक्शन की रिक्वायरमेंट है और वो करेक्शन कभी भी आपके सामने आ सकती है। देखिए, क्योंकि इतना दूर जाना सस्टेनेबल मूव नहीं होता है। अभी फ़िलहाल समझते हैं ये बड़ी रेड कैंडल, जैसे मैं आपको बार बार कहता है बड़ी रेड कैंडल की इंपॉर्टेंस है और साथ के साथ, लेकिन प्राइस इससे भी ऊपर निकल गया, इससे भी ऊपर निकल गया और एक बार भी हमको जॉइंट की फॉर्मेशन नहीं देखने को मिली इवन ऑन डेली। और ये इंपॉर्टेंस तभी होती है जब आपको जॉइंट की फॉर्मेशन दिख जाए, यानी कि एटलीस्ट प्रीवियस कैंडल के लो को तो ब्रीच करे, लेकिन एक बार भी ऐसा हमारे साथ नहीं हुआ। क्या अभी के टाइम पे यहाँ पे करेक्शन आएगी? क्योंकि ये ऑलरेडी इस लेवल को पार कर चुका है और आज की डेट में जो आप 100 पॉइंट्स का डिप देख पा रहे हो सिंगापुर Nifty में, और ऑलरेडी Nifty डेली के टाइम फ्रेम पे भी आप देखिए 80 के लेवल के आरएसआई के आसपास ट्रेड कर काफ़ी ओवरबॉट रीजन में चल रहा है, काफ़ी ओवरबॉट रीजन में। तो कहीं ना कहीं एक करेक्शन की, जैसे मैं आपको वीकली पे रिक्वायरमेंट देख दिखा रहा था, तो वीकली पे अगर करेक्शन आ रही है तो वो विजिबल डेली से स्टार्ट हो जाएगी और डेली पे आपके लोअर हाई लोअर लो की स्टार्ट चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। और उसके साथ साथ वही चीज़ें अगर आप आवरली पे देखो, पूरी की पूरी जो आप पूरी हम यहाँ पे करेक्शन की एक्सपेक्टेशन लगा रहे थे, लेकिन एक बार भी इवन आवरली ने बियरिश क्रॉस में छोटे टाइम फ्रेम पाँच मिनट पंद्रह मिनट जरूर गए, लेकिन आवरली भी बियरिश क्रॉस में नहीं गया, बल्कि इसने भी आपको लॉन्ग की अपॉर्चुनिटीज थोड़ी थोड़ी देते गया। ये देखिए छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज लॉन्ग की स्विंग की मिलती रही आवरली के बेसिस पे। चलते हैं Bank Nifty के ऊपर और समझने की कोशिश करते हैं। Bank Nifty बुलिश क्रॉस बन चुका है, जैसा कि बुलिश क्रॉस के बाद रिक्वायरमेंट होती है किस चीज़ की, ये वीकली चार्ट है। एक मैं कहूँगा मंथली चार्ट को जरा आप देखिए सिचुएशन, क्या करेक्शन क्या तेजी, दो महीने में पूरी तबाही मचा दी, लेकिन Bank Nifty अभी भी अपने ऑल टाइम हाई से थोड़ा सा नीचे जरूर है। लेकिन डेली वीकली पे अगर आप देखो तो आपकी फॉर्मेशन किस चीज़ की है, बुलिश क्रॉस की। बुलिश क्रॉस के बाद क्या चाहिए होती है, करेक्शन। तो ये करेक्शन आप लोग समझ रहे होंगे कि भाई करेक्शन आ जाए तो ये थोड़ा सा जंप कर भी कभी करेक्शन आ सकता है, लेकिन जो अगला करेक्शन आने वाला है वो बहुत बड़ी एनर्जी बैंक के शेयर्स में लेने आने, लाने वाला है। तो इसलिए इसको थोड़ा सा मैं कहूँगा रडार में रखें। फिलहाल की सिचुएशन अगर आप देखो यहाँ पे करेक्शन जो रही उसमें धीरे धीरे प्राइस तो जंप करता गया, लेकिन आरएसआई ने वीकनेस आपको दिखाई, बट अभी लग रहा है कि यार बेस की फॉर्मेशन हो सकती है। तो आपको ये इंपॉर्टेंट है कि आने वाले कुछ टाइम में जो वीकली पे हम करेक्शन एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो अभी नहीं तो थोड़ा टाइम बाद आ सकती है, क्योंकि प्राइस काफ़ी दूर जा चुका है। तो एक करेक्शन की यहाँ पे रिक्वायरमेंट जरूर है। इससे पहले भी अगर आप देखो तो Bank Nifty भी वीकली चार्ट पे इतनी दूर कभी रहा नहीं है मूविंग एवरेज से, और इससे पहले भी जब यहाँ पे बुलिश क्रॉस बना था तो एक बड़ी डीप करेक्शन आई थी जो कि 50 ईएमए के नीचे तक गई थी, और ऑलरेडी पूरी मार्केट काफ़ी ओवर वैल्यूड सिचुएशन में है, तो थोड़ा सा और जंप करने के बाद फिर ये करेक्शन आपके ऊपर यहाँ पे आ सकते हैं। तो ध्यान रखें, यहाँ पे मैं कहूँगा कि Nifty Bank Nifty के ऊपर काफ़ी जो अभी जो ओवर प्राइस्ड चीज़ें हैं उनके ऊपर फोकस ना करके जो आपके कंट्रोलेबल चीज़ें हैं जहाँ पे मैनेज रिस्क है उनके ऊपर फोकस करें तो ज़्यादा बेटर है। कई लोग क्या करते हैं कि हाँ प्राइस काफ़ी ऊपर जा चुका है और ऐसे लटके हुए टाइम पर खरीदना काफ़ी रिस्की होता है। Always buy near to the zone जहाँ पे आपका रिस्क कम है। रिस्क को ऑलरेडी आपको हमेशा मैनेज करके चलना है। आप ये देखिए Bank Nifty के अगर मैं आवरली चार्ट को देखूं पिछले कुछ टाइम से, तो आप देख रहे हो कि हाँ ज़्यादा जंप यहाँ पर ओवरऑल आपको देखने को मिल नहीं रहा है और एक फ्लैट टेरिटरी आप इसको कह सकते हो, फ्लैट टेरिटरी में जा रहा है। लेकिन आप अगर पिछले तीन तीन बॉटम को आप देखो तो आरएसआई ने एक बहुत पॉजिटिव स्ट्रेंथ जरूर दिखाई है। तो उम्मीद करेंगे कि हाँ थोड़ा बहुत और जंप करे, लेकिन वीकली के थीसिस वाले जो कि भाई जॉब करने वाले लोग हैं वो इंतज़ार करें करेक्शन का, अगले करेक्शन का। Bank Nifty में तो बहुत सारे बैंक के स्टॉक आपको बढ़िया अपॉर्चुनिटी देने वाले हैं। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.